हम अगर किसी शॉप में कोई चीज़ खरीदने के लिए जाते हैं तो उस चीज़ की प्राइस डिफाइन करती है कि उस चीज़ की क्वालिटी कितनी अच्छी है। अगर प्राइस कम है तो क्वालिटी ख़राब है और अगर प्राइस ज़्यादा है तो क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। लेकिन फिल्म लाइन में बॉलीवुड वालों ने पूरा का पूरा मतलब ही बदल दिया है। फिल्म का जितना ज़्यादा बजट उतनी ज़्यादा फिल्म खराब, यानी कि गलतियां निकालने के लिए स्टार्टिंग से सीन से लेकर एंड के सीन तक इतनी गलतियां निकलेंगी जितने सर पे बाल नहीं है, क्योंकि ढेर सारा फिल्म के ऊपर खर्चा करते हैं लेकिन वो फिल्म किस तरीके से बन रही है इस पे ध्यान देते ही नहीं।
सही बात है।
और जब फिल्म का टीजर या ट्रेलर रिलीज करते हैं तो फिर पब्लिक कहती है
मजा नहीं आ रहा है।
और बाद में भाई लोग कहते हैं कि भाई हमें कंपेयर क्यों कर रहे हो, क्योंकि उनके यहाँ पे 12 और 16 करोड़ में बनने वाली फिल्में और यहाँ पे 400 और 500 करोड़ में बनने वाली फिल्में सेम ही दिखती है। सेम क्या, उससे भी नीचे की दिखती है। इसका बेस्ट एग्जाम्पल है hanuman का टीजर। साउथ अब R R R, K G F chapter 1, K G F chapter 2 और कांतारा के बाद एक और बार हंगामा करने के लिए आ रहा है hanuman teaser के साथ। फिल्म का बजट जो है वो 12 करोड़ है महज और adipurush का 500 करोड़, यानी कि adipurush के 2.3% बजट में hanuman फिल्म बनी है। adipurush फिल्म का टीजर जब रिलीज होने वाला था तो बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट थी और जब ये hanuman फिल्म का टीजर देखा तब भाई दिल से एक ही बात आई,
मजा आया।
स्टार्टिंग के सीन से लेकर एंड के सीन तक इस टीजर ने हमें बांधे रखा, क्योंकि फिल्म में 12 करोड़ के बजट में जो सीजीआई, जो वीएफएक्स हमें दिखाया है वो हमें adipurush के 500 करोड़ में कहीं भी, भी देखने नहीं मिली। चलो वैसे तो हम लोग किसी भी फिल्म के टीजर के ऊपर से डिफाइन नहीं कर सकते कि वो फिल्म कितनी घटिया हो सकती है, उसका वीएफएक्स कितना खराब हो सकता है, लेकिन यहाँ पे टीजर में जो वीएफएक्स दिखाया है वो तो भाई हमें यहाँ पे पसंद नहीं आया। अब आप ही तय करो कि इन दोनों मूवी में से किस फिल्म का बजट जो है वो 500 करोड़ लगता है आपको। ये adipurush का वीएफएक्स और ये hanuman का वीएफएक्स। देखने में तो ऐसा लगता है कि hanuman के फिल्म का बजट 500 करोड़ होगा, क्योंकि adipurush तो पोगो चैनल्स के लिए बनाई गई है। चलो छोड़िए, adipurush फिल्म के बारे में ज़्यादा बात नहीं करेंगे क्योंकि वैसे भी उस फिल्म को लोगों ने इतना ट्रोल कर दिया है, फिल्म जो है वो 5 महीने और डिले हो गई है, यानी कि अभी वीएफएक्स और सीजीआई पे ज़्यादा काम करेगी। तो यहाँ पे हमारी उम्मीद यही है कि भाई अभी adipurush का एक बेटर और एक अच्छा लुक हमें देखने मिले, एक अच्छा वीएफएक्स और सीजीआई हमें देखने मिले। तो चलिए बात करते हैं hanuman teaser के बारे में। तो अब यहाँ पे प्रशांत वर्मा सिनेमैटिक यूनिवर्स की ये पहली फिल्म है। जिस तरीके से मार्वल की एक यूनिवर्स है, उसके बाद डीसी की है और अभी अभी हाल ही में बॉलीवुड में ब्रह्मास्त्र ये फिल्म भी एक यूनिवर्स का हिस्सा है। तो ऐसे में साउथ भी कहाँ पीछे रहने वाला है। यहाँ पे प्रशांत वर्मा सिनेमैटिक यूनिवर्स की ये पहली फिल्म है जिसका नाम है hanuman. तो अब देखिए सिनेमैटिक यूनिवर्स को तो हम साइड में रखते हैं, बात करते हैं सिर्फ फिल्म के टीजर के बारे में। तो फिल्म का टीजर देखने के बाद भाई मन से सिर्फ एक ही बात निकली,
क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात।
जबरदस्त आउटस्टैंडिंग 12 करोड़ के बजट में सीजीआई और वीएफएक्स को दिखाया गया है। और जिस तरीके से फिल्म का टीजर दिखाया गया है उसमें तो स्टोरी भी नजर आ रही है कि भाई हाँ एक अच्छी स्टोरी हो सकती है, यानी कि थिएटर में फिल्म देखने के लिए जाओगे तो भाई यहाँ पे पैसा तो वसूल होगा। तो अब जैसा कि मैंने कहा कि प्रशांत वर्मा सिनेमैटिक यूनिवर्स की ये पहली फिल्म है, तो इसके बाद एक और फिल्म आ रही है जिसका नाम है अधीरा, जिसे भी प्रशांत वर्मा खुद डायरेक्ट कर रहे हैं।
यानी कि भाई इस डायरेक्टर की एक साथ दो ज़बरदस्त फिल्में आ रही है। वैसे भी अभी पब्लिक को ज़्यादा बजट वाली फिल्मों में कोई इंटरेस्ट नहीं रहा। जिन फिल्म का बजट कम होता है वो फिल्में भी ज़्यादा लोगों को पसंद आ रही है। कि इसके पीछे का रीज़न भी ये है कि छोटी फिल्में हैं, छोटा बजट है, लेकिन सीजीआई और वीएफएक्स जहाँ पे ज़रूरी है वहाँ पे उतना ही यूज़ किया है। जो बड़ी बड़ी फिल्में, जो ज़्यादा बजट वाली फिल्में होती है वहाँ पे वीएफएक्स की ना जाने बेवजह भी जगहों पे यूज़ किया गया है। अगर बात करें बॉलीवुड की भेड़िया फिल्म की, तो उस भेड़िया फिल्म में भी एक चीज़ अच्छी है कि सीजीआई और वीएफएक्स को सिर्फ वहीं पे यूज़ किया है जहाँ पे उसकी ज़रूरत है। तो ये एक बात होती है कि फिल्म का बजट कम है तो सीजीआई और वीएफएक्स का यूज़ भी उतना ही कम और जहाँ पे ज़रूरी वहाँ पे होता है। वैसे बहुत से लोगों को सीजीआई और वीएफएक्स में कंफ्यूज है कि ये क्या है, तो आपको बता दूं कि सीजीआई जो होता है वो आपको एक थ्री डी इफेक्ट देता है और वीएफएक्स वो होता है जो पीछे ग्रीन स्क्रीन या फिर ब्लू स्क्रीन लगाकर इमेजिनरी चीज़ों को क्रिएट करता है वो ग्रीन स्क्रीन, और उस ग्रीन स्क्रीन के साथ ही इस सीजीआई को थ्री डी इफेक्ट दिया जाता है। यानी कि वीएफएक्स के बिना सीजीआई अधूरा है। हॉलीवुड की मोस्ट ऑफ जो फिल्में होती है वो एक बड़े से हॉल में ही बनती है, क्योंकि सब कुछ जो है वो ग्रीन स्क्रीन लगाकर ही वो फिल्मों को शूट करते हैं। बहुत रेयर ऐसी चीज़ें होती है जहाँ पे वो रियल लोकेशन पे जाके शूट करते हैं, जिस वजह से उनका बजट जो वो ज़्यादा होता है। लेकिन साउथ की फिल्म में क्या है, अभी जो जैसे कि hanuman है, कांतारा है, इस फिल्म में वीएफएक्स और सीजीआई बहुत कम यूज़ किया गया। जहाँ ज़रूरी है वहाँ पे ही पूरा का पूरा फोकस दिया गया, बाकी जो है वो रियल लोकेशन पे फिल्मों को शूट किया गया। और जो ज़्यादा बजट की फिल्में होती है वो पूरी तरह से वीएफएक्स और सीजीआई पे शूट की जाती है, जहाँ पे हमें असली और नकली का फ़र्क हमें वहाँ पे नज़र आता है। तो अब आते हैं हमारे टॉपिक पे, hanuman teaser के ऊपर। तो दोस्तों ये जो है वो एक छोटा सा टीजर था जहाँ पे हमें स्टार्टिंग से लेकर एंड तक काफ़ी इंटरेस्टिंग देखने मिला। और बात करें लास्ट के सीन की, जहाँ पे hanuman जी श्री राम प्रभु का नाम ले रहे हैं, शायद ये इस टीजर का सबसे बेस्ट सीन है। और बस इसी सीन की वजह से शायद लोगों को adipurush भूलने के लिए आसानी हो गई कि इस तरीके से टीजर को स्टार्टिंग में दिखाना चाहिए। लेकिन जिस तरीके से adipurush का टीजर दिखाया गया, मैं उसमें कहीं पे भी मज़ा नहीं आया। तो मुझे तो ये hanuman teaser दिखने के बाद ऐसा ही लगा कि भाई इसका बजट कहीं 500 करोड़ तो नहीं। तो दोस्तों आपका इस बारे में क्या कहना है, hanuman teaser और adipurush के वीएफएक्स के बारे में आपका क्या कहना है, ये आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और आपको मेरा वीडियो कैसा लगा ये भी कमेंट करना। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। और मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।